दोस्तों, जब भी हम भारत के बाहर जाते हैं और वहां विदेशियों के बीच में अपने भारतीय लोगों को देखते हैं तो मन खुशी से झूम उठता है। लेकिन क्या होगा जब आपको ये पता चले कि आप जिस खूबसूरत जगह पर घूमने गए हैं वहां न सिर्फ भारतीयों की संख्या अच्छी खासी है, बल्कि वहां आपकी अपनी भाषा हिंदी भी बोली जाती है। दोस्तों, मैं शर्त लगा सकता हूं कि आपका वहां से आने का मन नहीं करेगा। वैसे तो दुनिया में कई सारे देश हैं जहां भारतीयों की संख्या अच्छी खासी है, लेकिन आज हम जिस खूबसूरत देश के बारे में बताने वाले हैं उसका नाम है त्रिनिदाद और टोबैगो। तो दोस्तों, देर न करते हुए चलिए जानते हैं इस खूबसूरत द्वीपीय देश के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं Shocking Facts. तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, कैरेबियन सागर में दक्षिणी छोर पर स्थित त्रिनिदाद और टोबैगो एक खूबसूरत आइलैंड देश है। इसका ऑफिशियल नाम Republic of Trinidad and Tobago है। इस देश की राजधानी का नाम पोर्ट ऑफ स्पेन है, जबकि इसका सबसे बड़ा शहर सैन फर्नांडो है। दोस्तों, भारत की तरह ही ये देश भी अंग्रेजों का गुलाम रहा है। 31 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को त्रिनिदाद को अंग्रेजों से आजादी मिली थी, जबकि 1 अगस्त उन्नीस सौ छिहत्तर को यह गणतंत्र घोषित हुआ था। हालांकि अब वहां 24 सितंबर को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, त्रिनिदाद एंड टोबैगो का क्षेत्रफल महज 5131 वर्ग किलोमीटर है, जबकि इसकी जनसंख्या लगभग तेरह लाख अड़सठ हजार है। दोस्तों, आपको जानकर खुशी होगी कि यहाँ की जनसंख्या में सबसे ज्यादा आबादी भारतीय मूल के लोगों की है। यहाँ की कुल आबादी में 37.6% आबादी भारतीय मूल के लोगों की है, 36.3% आबादी अफ्रीकन मूल के लोगों की और 24.4% आबादी मिक्स यानी अमेरिकन, यूरोपियन, चाइनीज, अरेबियन इत्यादि लोगों की है। दोस्तों, भारत पर अपने शासन के दौरान अंग्रेज यहाँ से यूपी और बिहार के लोगों को गिरमिटिया मजदूर बनाकर त्रिनिदाद ले गए थे। बाद में वे लोग वहीं बस गए। यही कारण है कि त्रिनिदाद की जनसंख्या में भारतीय मूल के लोगों की आबादी सबसे ज्यादा है। दोस्तों, इस देश का ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। हालांकि यहाँ स्थानीय स्तर पर त्रिनिदादी क्रेओल भाषा बोली जाती है। इसके अलावा यहाँ हिंदी, स्पेनिश, चाइनीज इत्यादि भाषाएं भी बोली जाती हैं। यहाँ बोले जाने वाली हिंदी भाषा में अवधी और भोजपुरी का मिश्रण रहता है। बात करें धर्म की तो त्रिनिदाद एंड टोबैगो में तिरसठ दशमलव दो प्रतिशत आबादी ईसाई धर्म का पालन करती है, बीस दशमलव चार परसेंट हिंदुइज्म का, पांच दशमलव छह परसेंट इस्लाम को मानती है, जबकि दो पॉइंट पाँच परसेंट आबादी किसी भी धर्म को नहीं मानती है। दोस्तों, त्रिनिदाद एंड टोबैगो की जीडीपी 22.438 बिलियन डॉलर है, जबकि प्रति व्यक्ति आय 16,243 डॉलर है। दोस्तों, इस देश की करेंसी का नाम त्रिनिदाद एंड टोबैगो डॉलर है और आपको जानकर हैरानी होगी कि आज 23 दिसंबर 2021 तक एक त्रिनिदादी डॉलर की कीमत भारत के ग्यारह रुपए तेरह पैसे के बराबर है। दोस्तों, त्रिनिदाद की जल सीमाएं उत्तर पूर्व में बारबाडोस से, दक्षिण पूर्व में गुयाना से और दक्षिण पश्चिम में वेनेजुएला से जुड़ी हुई है।
त्रिनिदाद की अर्थव्यवस्था मुख्यतः पेट्रोलियम उद्योग पर आश्रित है। इसके अलावा पर्यटन और विनिर्माण भी स्थानीय अर्थव्यवस्था के लिए महत्वपूर्ण कारक हैं। इस देश के मुख्य कृषि उत्पादों में नींबू, कोको और अन्य उत्पाद शामिल हैं। दोस्तों, त्रिनिदाद और टोबैगो के समुद्र में दुनिया का सबसे बड़ा ब्रेन कोरल रीफ भी मौजूद है। इतना ही नहीं, टोबैगो के समुद्र के अंदर एक नेचुरल स्विमिंग पूल भी है, जो लाखों वर्ष पहले एक उल्का पिंड के टकराने से बना था। दोस्तों, आप सभी ने वेस्ट इंडीज का नाम तो सुना ही होगा, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस दुनिया में वेस्ट इंडीज नाम का कोई देश मौजूद ही नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। वेस्ट इंडीज कोई देश नहीं, बल्कि असल में कैरेबियन सागर में मौजूद छोटे छोटे द्वीपों का एक संगठन है। इन द्वीपों में एंटीगा और Bermuda, Guyana, Trinidad and Tobago, Barbados, Dominica, Jamaica, Saint Kitts व नेविस, सेंट लूसिया इत्यादि देश शामिल हैं। दोस्तों, आप सभी क्रिकेट तो देखते ही होंगे। मशहूर cricketer Brian Lara, Darren Ganga, Dwayne Bravo, Sunil Narine इत्यादि त्रिनिदाद के ही रहने वाले हैं। दोस्तों, आपको जानकर खुशी होगी कि वेस्टर्न हेमिस्फीयर, विशेष तौर पर कैरेबियन देशों में दीपावली का सबसे बड़ा सेलिब्रेशन त्रिनिदाद में ही मनाया जाता है। इतना ही नहीं, दुनिया में ओलंपिक में 100 मीटर दौड़ में व्यक्तिगत स्तर पर सबसे पहला गोल्ड मेडल जीतने का रिकॉर्ड भी त्रिनिदाद के हेजली क्रॉफोर्ड के नाम है। उन्होंने 1976 में गोल्ड मेडल जीता था। दोस्तों, त्रिनिदाद और टोबैगो घूमने के लिहाज से एक बहुत ही खूबसूरत जगह है। यहाँ का माराकास बे बीच, कबूतर point beach, Port of Spain, Little Tobago द्वीप, फोर्ट किंग जॉर्ज इत्यादि पर्यटकों को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। इसके अलावा world famous calypso music, soca music, chutney music और स्टील पैन का आविष्कार भी इसी देश में हुआ है। दोस्तों, अफ्रीका का फेमस लिम्बू डांस की शुरुआत भी त्रिनिदाद में ही हुई थी। इसके अलावा salsa dance, ballet dance, jazz, ballroom dance भी यहाँ बहुत फेमस है। दोस्तों, भारत से बाहर हनुमान जी की सबसे बड़ी मूर्ति भी त्रिनिदाद में ही है। 26 मीटर ऊंची ये मूर्ति त्रिनिदाद के शहर कारापिचैमा में है। तो दोस्तों, त्रिनिदाद और टोबैगो के बारे में बस इतना ही। अगर आपको भी इस देश के बारे में कुछ रोचक Facts पता है तो कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो इस लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।